साथियों, ये एक बोतल है npk तरल consotiya. अगर आप अपने खेतों में इसका इस्तेमाल एक या दो साल तक लगातार करते हैं तो आपके खेतों के अंदर, आपकी भूमि के अंदर बैक्टीरिया की संख्या इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि पर्यावरण से ही यूरिया ग्रहण करके पौधों को उपलब्ध करवा देंगे। आपको यूरिया, डीएपी और पोटाश का इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, या आप इसका इस्तेमाल कम से कम करके भी अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। किसान साथियों, हम अपने खेतों के अंदर इतनी सारी खाद डाल देते हैं, चाहे डीएपी मान लो, चाहे यूरिया मान लो, चाहे पोटास मान लो, इसके साथ कुछ पोषक तत्व भी हम अपने खेतों में डालते रहते हैं, कुछ गोबरी खाद या केंचुए खाद अपने खेतों में डालते रहते हैं और हमें आइडिया नहीं है क्या फसल उसे ग्रहण कर पा रही है, वो फसल के लिए उपलब्ध है जो पोषक तत्व के लिए अपन उन खादों को इस्तेमाल कर रहे हैं। तो नमस्कार किसान साथियों, आज अपन बात करेंगे iffco का तरल consotiya जो क्या है और किस प्रकार से अपनी फसलों में, अपनी भूमि में इसको इस्तेमाल किया जा सकता है और जो खाद अपन इस्तेमाल कर रहे हैं वो किस प्रकार से फसल के लिए उपलब्ध हो पाएगी या किस प्रकार से जो पोषक तत्व अपन ने भूमि के अंदर डाले हैं वो फसल के लिए उपलब्ध हो पाए। तो इसके बारे में अपन बात करते हैं। तो साथियों शुरू करते हैं। साथियों, जो npk तरल consotiya है वो एक प्रकार से जैविक उर्वरक है, जैव फर्टिलाइज़र अपन इसको कह सकते हैं, बायो फर्टिलाइज़र अपन इसको कह सकते हैं। किसान साथियों, npk तरल consotiya है वो एक प्रकार से जिस प्रकार से नाम से प्रदर्शित होता है कि npk तरल consotiya, npk का अर्थ होता है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास के बैक्टीरिया। consotiya का अर्थ होता है इनका ग्रुप एक प्रकार से जो एक साथ रहते हैं और एक दूसरे को नुकसान नहीं पहुंचाते, एक साथ वो क्या करते हैं अपने यहाँ पर भूमि के अंदर काम करते हैं। इस प्रकार का ये जो बैक्टीरिया का जो उर्वरक है वो इस बोतल के अंदर है जो कि iffco का npk तरल consotiya है। तो इसके बारे में अपन बात करते हैं। किसान साथियों, npk जो तरल consotiya है इसके अंदर तीन बैक्टीरिया उपलब्ध होते हैं। एक तो नाइट्रोजन के, नाइट्रोजन के होते हैं राइजोबियम होता है, एजिटोबैक्टर होता है और इसी के साथ फास्फोरस के लिए फास्फोगोलक बैक्टीरिया होता है, पोटास के लिए पोटास सोलुबलाइजिंग बैक्टीरिया होता है। किसान साथियों, अब अपन बात करते हैं कि npk तरल consotiya है वो किस प्रकार से भूमि के अंदर काम करता है। आपने अपने खेतों के अंदर रासायनिक खाद डाल दिए, जैविक खाद डाल दिए। रासायनिक खाद की बात करें तो आपने यूरिया डाल दिया, डीएपी डाल दिया, पोटाश डाल दिया या फिर अन्य माइक्रो न्यूट्रिएंट आपने अपनी भूमि के अंदर डाल दिए। और इसी के बाद जैविक खाद की बात करें तो आपने गोबरी खाद डाल दी, केंचुए खाद डाल दी या अन्य कोई जैविक अपशिष्ट आपने अपने खेत के अंदर पोषक तत्वों के लिए डाल दिया ताकि आपकी फसल वो अच्छी ग्रोथ करे, अच्छा उत्पादन आपको मिले। तो किसान साथियों, आपने डाल दिया और उसके बाद पौधे के लिए उसके अंदर जो खाद है, खाद के अंदर जो पोषक तत्व है वो पौधे को उपलब्ध होते हैं। तो उपलब्ध होने की जो अवस्था है और डालने के बाद की जो अवस्था है उसके बीच के अंदर जो बैक्टीरिया है वो काम करते हैं। काम किस प्रकार से करते हैं, जो आपने यूरिया डाला है वो किस प्रकार फॉर्म में होता है, वो एमाइड फॉर्म में होता है और पौधे ग्रहण करते हैं नाइट्रेट की अवस्था में। तो एमाइड से वो अमोनिया बदलता है, अमोनिया से किसमें बदलता है, नाइट्रेट में। और ये प्रक्रिया बदलने की जो प्रक्रिया है वो बैक्टीरिया करते हैं। बैक्टीरिया में चाहे वो राइजोबियम देख लो, चाहे वो एजिटोबैक्टर देख लो, ये बैक्टीरिया उसको क्या करते हैं, तोड़ते हैं और तोड़ने के बाद पौधे को उपलब्ध करवाते हैं। इसी प्रकार से फास्फोरस भी है, फास्फोरस आपने डाला और उसको बैक्टीरिया ने तोड़ा और उसके बाद पौधे को उपलब्ध हो। इसी प्रकार से पोटेशियम की बात है, या फिर आपने जैविक खाद डाला, जिस प्रकार से गोबरी खाद डाली, केंचुई खाद डाली, तो उसके अंदर जो पोषक तत्व है उसको बैक्टीरिया तोड़ेंगे और उसके बाद पौधे को उपलब्ध करवाएंगे। अगर इन बैक्टीरिया की संख्या कम होती है, मतलब अपन जो जैविक खाद इस्तेमाल कर रहे हैं तो ठीक है, परंतु अगर लगातार अत्यधिक मात्रा में रासायनिक खाद इस्तेमाल कर रहे हैं तो इससे क्या हो रहा है, इन बैक्टीरिया की संख्या लगातार अपने यहाँ पर कम होती जा रही है और जो अपन खाद डाल रहे हैं वो उसी अवस्था में अपनी भूमि में स्थिर हो जाते हैं, पौधे के लिए उपलब्ध नहीं हो पाते हैं। तो जो npk तरल consotiya है इसके अंदर वो बैक्टीरिया है जिसके कारण, जिसके उपयोग से अपन अपनी भूमि के अंदर जो बैक्टीरिया पौधे के लिए खाद उपलब्ध करवाते हैं उसकी संख्या को अपन बढ़ा सकते हैं। जिस प्रकार से आपने शुरुआती क्लासों में पढ़ा है या फिर आपने ध्यान भी किया है और आपको जानकारी भी इसकी मिली है कि भाई जो मटर है या फिर चने हैं, मतलब जो दाल वर्गीय फसलें होती है उनकी जड़ों में कुछ गांठें पाई जाती हैं। तो वो गांठें क्या होती है, उन गांठों के अंदर राइजोबियम नामक बैक्टीरिया होता है। वो क्या करता है, वो भूमि के अंदर जो भी नाइट्रोजन है या पर्यावरण के अंदर जो भी नाइट्रोजन है उसको ग्रहण करता है और पौधे को उपलब्ध करवाता है। इसीलिए अपन जो दाल वाली फसलें उसके अंदर अपने यूरिया का इस्तेमाल कम करते हैं, क्योंकि उसके अंदर पहले से ही नाइट्रोजन यूरिया बनाने की फैक्ट्री उसके अंदर उपलब्ध है दाल वाली फसलों के अंदर। उसी प्रकार से जो npk तरल consotiya है इसके अंदर यूरिया, डीएपी और पोटास के अंदर जो पोषक तत्व है वो बनाने की फैक्ट्री इस एक बोतल के अंदर है। अगर इसकी कीमत की बात करें तो आप एक लीटर अगर ख़रीदते हैं तो लगभग दो सौ रुपये की ये पड़ती है आपको। iffco कोई भी स्टोर है आपके यहाँ पर उस पर उपलब्ध हो जाएगी। तो ये एक प्रकार से दो सौ रुपये में आपको तीनों पोषक तत्व npk, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास बनाने की फैक्ट्री आपको ये तरल consotiya के रूप में अपने यहाँ पर उपलब्ध हो जाएगी। साथियों अब अपन बात करते हैं इसका इस्तेमाल अपने को किस प्रकार से करना है। किसान साथियों आप इसका इस्तेमाल बीजोपचार के माध्यम से करते हैं। अगर बीजोपचार में मात्रा की अपन बात करें तो 10 एम एल प्रति किलोग्राम बीज के हिसाब से आप इसकी मात्रा का इस्तेमाल अपने यहाँ पर कर सकते हैं। उसी प्रकार से आप इसका इस्तेमाल ड्रिप में कर सकते हैं। अगर आप ड्रिप में वेंचुरी के माध्यम से कर रहे हैं तो आपकी जो बेड है या फिर अन्य विधि से आप खेती कर रहे हैं तो उसमें भूमि में जाएगा और जाने के बाद वहाँ पर अपनी संख्या को ये बढ़ोतरी करेगा और उसके बाद जो भी भूमि के अंदर अवेलेबल मतलब स्थिर रूप में क्या है जो पोषक तत्व है उनको पौधे को अवेलेबिलिटी रूप में परिवर्तित कर देगा, पोषक तत्वों को स्थिर रूपों में चेंज करके उसको पौधे के लिए उपलब्ध करवा देगा। उसी प्रकार से आप इसका इस्तेमाल जो अपन स्प्रिंकलर जो फुहारा सिंचाई होती है उसमें कर सकते हैं, या फिर अपने यहाँ पर किसी भी जैविक खाद में आप मिलाकर, चाहे वो केंचुई खाद हो चाहे वो गोबरी खाद हो, वो आप एक लीटर npk तरल consotiya को पचास किलो गोबरी खाद या मिट्टी लेकर गीली उसके माध्यम से आप अपने यहाँ पर छिटक विधि के माध्यम से अपनी फसलों के अंदर भूमि के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। और भूमि के अंदर काफ़ी टाइम से जो भी पोषक तत्व है, जो भी खाद आपने डाले डाले हैं, यूरिया हो चाहे डीएपी हो चाहे पोटास हो, उनके अंदर जो पोषक तत्व है वो परिवर्तित करके पौधे के लिए उपलब्ध करवा देंगे। मतलब जिस प्रकार से अगर मैंने डीएपी अपने यहाँ पर डाला है तो उसमें 40% फास्फोरस तो क्या वाटर सोलेबल जल घुलनशील है, बाकी क्या हो जाता है, बाकी भूमि के अंदर ही स्थिर हो जाता है। तो अगर इसको इस्तेमाल करेंगे तो जो फास्फोरस भूमि के अंदर स्थिर हो गया है वो पौधे के लिए उपलब्ध हो जाएगा। तो किसान साथी इसका इस्तेमाल अपने यहाँ पर कर सकते हैं इस विधि के माध्यम से। किसान साथियों, ये जानकारी किस प्रकार की लगी? अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अन्य कोई क्यूरी है, अन्य कोई सवाल है या अन्य कोई आप जानकारी चाहते हैं तो हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। धन्यवाद साथियों।